So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं HDFC BANK के बारे में। So guys, HDFC BANK की अगर बात करें तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है, MEGA MERGER से रिलेटेड न्यूज़ सामने आ रही है। वही अगर देखें तो आरबीआई ने यहाँ पर हरी झंडी दे दी है। तो गाइस, क्या हुआ है और क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है स्टॉक के ऊपर और क्या ये राइट टाइम है बाय करने का। और कल जो मैंने लेवल्स बताए थे उन लेवल्स के बेसिस पे हाँ बिल्कुल अब बिल्कुल टाइम आ गया है स्टॉक में बाइंग करने का। तो क्या न्यूज़ है गाइस, उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो चलते हैं न्यूज़ के ऊपर। उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। सो गाइस, यहाँ पर काफ़ी बड़ी न्यूज़ आ रही है यहाँ पर MEGA MERGER को लेकर। और ये अगर देखे जाए तो RBI give green signal to HDFC HDFC BANK merger proposal. तो गाइस, जिस तरीके से यहाँ पर HDFC और HDFC BANK ने जो प्रपोजल रखा था, यहाँ पर इन सारे जो बड़े-बड़े फर्म्स उनके यहाँ पर सामने, वही अगर देखा जाए तो आरबीआई के सामने भी जाता है और हमें कुछ अप्रूवल्स उनके साथ लेने पड़ते हैं। और बिल्कुल आरबीआई ने यहाँ पर ग्रीन सिग्नल दे दिया है, यानी बिल्कुल यहाँ पर उन्होंने कहा दी, कह दिया है। और वही अगर देखा जाए तो ये न्यूज़ कब आ रही है गाइस, ये 4 जुलाई को ये न्यूज़ सामने आई थी और बिल्कुल अब ये न्यूज़ यहाँ पर स्प्रेड हो रही है, बिल्कुल काफ़ी लोगों तक ये न्यूज़ पहुँच रही है। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें जो आरबीआई के रूल्स हैं उनके अगेंस्ट ये बिल्कुल ये जो स्कीम है अगेंस्ट नहीं जाती है और उन्होंने बिल्कुल एग्री कर दिया है। वो बिल्कुल यहाँ पर कह रहे हैं कि हाँ बिल्कुल आप मर्ज कर सकते हो। और वही गाइस अगर देखें और यहाँ पर अगर देखा जाए तो आरबीआई ने आज ही लेटर इशू कर दिया था और उनको कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है स्कीम को लेकर। और यहाँ पर HDFC BANK को कल ही ये मिला है जो लेटर 4 जुलाई, यानी गाइस 4 जुलाई के आसपास ये लेटर उन्हें मिला है। और बिल्कुल यहाँ पर काफ़ी बड़ा MERGER ये होने वाला है और उसका इम्पैक्ट काफ़ी अच्छा स्टॉक के ऊपर पड़ने वाला है। वही अगर देखें तो गाइस इस न्यूज़ के बाद काफ़ी कुछ जो लोग हैं, जो बड़े-बड़े एनालिस्ट हैं, वो पॉजिटिव आ गए हैं, बिल्कुल वो पॉजिटिव मान रहे हैं HDFC BANK को। और वही अगर देखा जाए उन्हीं में से एक डेवन चौकसी ने एक बड़ा स्टेटमेंट दिया है। बिल्कुल उन्होंने कहा है कि यहाँ पर HDFC BANK को बाय करने के लिए राइट टाइम आ गया है, बिल्कुल आप HDFC BANK में बाय कर सकते हो। और वही अगर देखें तो कल के वीडियो में मैंने बताया था कि जो अगर देखे जाए तो आने वाला टाइम है उसमें HDFC BANK India यहाँ पर जो वर्ल्ड के लार्जेस्ट जो बैंक है उनकी लिस्ट में आने वाला है और ये भी वर्ल्ड का एक लार्जेस्ट बैंक बनने वाला है। जल्दी एक बड़ी खबर आ रही है। बट अगर देखें तो कहीं ना कहीं आज HDFC BANK में गिरावट आ रही है। तो गाइस कल ही हमने इस चीज़ को लेकर बात की थी कि HDFC BANK में यहाँ पर गिरावट आ सकती है, बट आपको कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ों को समझना होगा। यहाँ पर अगर देखें तेरह सौ उनचास रुपये जीरो पाँच पैसे पे शेयर ने क्लोजिंग दी है। वही अगर देखा जाए तो छः रुपये साठ पैसे तक की गिरावट आज हमें देखने को मिल रही है। Zero point forty nine percent के हिसाब से ये शेयर गिरा है।
सो गाइस मैंने पहले ही बोला था कि जो हमारा टारगेट था बिल्कुल ऑलमोस्ट यहाँ पर अचीव हो ही गया था। तेरह सौ अस्सी रुपये का टारगेट हमने कल दिया था और बिल्कुल आज तेरह सौ उनासी तक ये स्टॉक गया है, बट कोई बात नहीं गाइस, वही टारगेट इससे भी बड़े टारगेट्स अचीव होने वाले हैं। यहाँ पर जिस तरीके से मैंने पहले भी बोला था, मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला था 7.51 लाख करोड़ का इसका मार्केट कैप है, बिल्कुल 7.51 लाख करोड़ की वैल्यूएशन वाली ये कंपनी है। वही अगर देखें गाइस तो यहाँ पर एक चीज़ मैंने कल बताई थी और मैंने कल क्लियरली बोला था कि आने वाले टाइम में ये बिल्कुल फिफ्टीन पॉइंट ट्वेल्व लाख करोड़ की यहाँ पर मार्केट वैल्यूएशन वाली यहाँ पर बैंक बन जाएगी। और वही अगर देखा जाए तो ये जो MERGER है, एक सेकेंड लार्जेस्ट MERGER है, यहाँ पर मैंने कल ही बताया था। और वही अगर देखा जाए तो इसके बाद HDFC will become one of the largest bank in the world. बिल्कुल यहाँ पर 15.12 लाख करोड़ की वैल्यूएशन वाली कंपनी लार्जेस्ट बैंक ये बनने वाला है। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर जिस तरीके से हम चीज़ों को सोच रहे हैं और ये जो प्रोसेस है, यहाँ पर काफ़ी लोगों के अंदर क्वेश्चन होगा, कल भी मैंने बताया था, ये जो प्रोसेस है यहाँ पर 2024 तक यानी 2024 तक यहाँ पर ये जो जो प्रोसेस है यहाँ पर डन हो जाएगी, बिल्कुल ये कंप्लीट हो जाएगी और बिल्कुल ये लार्जेस्ट बैंक बनने वाला है। तो गाइस वही पॉजिटिव चीज़ें तो नज़र आ रही है। वही अगर देखें तो कल के ही दिन यहाँ पर तीन जुलाई को ही यहाँ पर अगर देखा जाए B S E N S E जो एक्सचेंज है, स्टॉक एक्सचेंज है, उन्होंने भी यहाँ पर बता दिया था, उन्होंने भी यहाँ पर बिल्कुल अप्रूवल दे दिया था इसके लिए। और ये भी एक चीज़ निकल कर आ रही है। तो गाइस यहाँ पर क्वेश्चन आता है क्या ये फिफ्टी टू वीक्स के हाई को टच करेगा, जो इसका सत्रह सौ पच्चीस रुपये का जो हाई है क्या उसको टच करेगा? तो गाइस उससे भी बड़े टारगेट्स रखोगे तो भी यहाँ पर चलने वाला है, क्योंकि आने वाले टाइम में यहाँ पर जिस तरीके से HDFC BANK में ऐसी न्यूज़ आ रही है, आने वाले टाइम में तो नहीं लगता है कि ये बिल्कुल भी रुकने वाला है। अब बिल्कुल यहाँ पर तेज़ी का माहौल बनेगा। बट यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि आज स्टॉक में गिरावट क्यों है, तो हम देख लेते हैं गाइस, उसके पीछे भी एक लॉजिक है। तो यहाँ पर हमें इन लेवल्स को समझना होगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में यही इन लेवल इस ट्रेड लाइन पे सपोर्ट लेता हुआ ये नज़र आ रहा है। वही अगर देखें तो यहाँ पर सपोर्ट लेके एक हाई लगा, फिर सपोर्ट लेता गया लेता गया, फिर हाई लगा। और यहाँ पर कल लेवल्स भी मैंने ड्रॉ किए थे और उन लेवल के बेसिस पे मैंने कुछ इस तरीके का लेवल बनाया था। और मैंने क्लियरली कहा था गाइस कि यहाँ पर बिल्कुल एक बड़े हाई लगने वाले हैं और ये टारगेट मैंने दिया था तेरह सौ अस्सी, तेरह सौ नब्बे के आसपास के हमारा टारगेट थे, ऑलमोस्ट अचीव हो ही गया है। तो गैस गिरावट किस कारण से हुई? आज गिरावट का कारण यही था गैप अप। यहाँ पर क्या हुआ एक्चुअल में अगर देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर मॉर्निंग में स्टॉक में गैप अप हुआ था गैस। इस लेवल के आसपास गैप अप यहाँ पर हुआ है। यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैं जूम कर लेता हूँ तो यहाँ पर आपको गैप अप देखने मिलने मिल जाएगा। वही देखें तो गैप अप यहाँ पर हुआ, टारगेट अचीव हुआ, फिर उसे फिल करने स्टॉक नीचे आया, बट यहाँ पर काफ़ी हद तक ये नीचे आ गया था और ये जो सपोर्ट लाइन थी इसके ऊपर इसने सपोर्ट ले रहा है। तो कल का सीन तो आपको समझ में आ गया होगा, कल बिल्कुल यहाँ पर तेरह सौ उनचास रुपये तक स्टॉक तो आ गया है।
यहाँ पर एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से, जैसे देवेन चौकसी का मैंने यहाँ पर एक स्टेटमेंट आपको बताया, तो उनका स्टेटमेंट क्लियर है कि बिल्कुल यहाँ पर राइट टाइम टू है बाय, बिल्कुल यहाँ पर बाय कर सकते हो और यहाँ से बिल्कुल बड़े टारगेट आपको रखना है और बड़े टाइम फ्रेम पर और बड़े लेवल से यहाँ पर बता दूंगा। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें as a short term basis पे तो काफ़ी अच्छे सीन यहाँ पर क्रिएट हो सकते हैं। यहाँ पर स्टॉक में ऑलरेडी सपोर्ट है, यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऑलरेडी टारगेट आपके सामने है, चौदह सौ रुपये के आसपास का टारगेट भी है, अपसाइड डाउन मोमेंटम है स्टॉक में, तो बिल्कुल यहाँ पर चौदह सौ रुपये तक ए टारगेट ईजी तरीके से अचीव होगा। और एक चीज़ अगर मैं बताऊँ तो टारगेट और भी ऊपर जा सकता है, चौदह सौ पचास या फिर उससे भी ऊपर, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर गैप डाउन हुआ था तो उस गैप को फील करना बाकी है, तो वहाँ तक तो ये स्टॉक जाएगा। ये जो टारगेट मैं बता रहा हूँ एक कंफर्म टारगेट है, बिल्कुल ये टारगेट अचीव हो गए ही हो गए, यहाँ पर कुछ भी हो जाए तो एक कुछ लेवल्स है। तो कल के लेवल्स क्लियर है, बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक्स ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ से एक बढ़त ही आने वाली है। तो गैस और जो लेवल्स है, क्या स्टॉक सत्रह सौ के आसपास जाएगा, तो बिल्कुल उसका आंसर भी है। बट उसके पहले यहाँ पर अगर देखें तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के जो आंकड़े हैं, यहाँ पर सेवेंटी थ्री परसेंट जो लोग हैं वो बाय करने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं और ट्वेंटी सेवन परसेंट लोग सेल करने के लिए। गाइस यहाँ पर एक है कि लोगों में पैनिक हो चु-, हो जाता है, क्योंकि अगर ये ब्रेकडाउन अगर आता है तो काफ़ी बड़ा फॉल आ सकता है। वही अगर देखें तो तेरह सौ बीस रुपये के आसपास स्टॉक में गिरावट आ सकती है। वही बड़े टाइम पे तो स्टॉक में ऑलरेडी एक बड़ा सपोर्ट है, यहाँ से शेयर नीचे आया था और स्टॉक ऊपर गया, फिर साइडवेज चला, साइडवेज चला, बट यहाँ पर सपोर्ट लेके क्या ये स्टॉक ऊपर जाएगा, तो इसका आंसर है यस। और जो टारगेट है वो बिल्कुल यहाँ पर अचीव हो सकता है, सत्रह सौ के आसपास का जो टारगेट है, क्योंकि यहाँ से ही शेयर नीचे आया था तो वहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा। तो ये चीज़ तो यहाँ पर क्लियर नज़र आ रही है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं हम इस वीडियो में, तो वीडियो को, वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.